जब भी भी बच्चे घर पे बर्गर की डिमांड करते तो हमेशा हम लोग का मूँ बिगर जाता है यार कितना जंक खाएंगे पर क्या करें उनको रोक तो नहीं सकते सो बेटर है कि हम लोगी घर पे जंक को हेल्दी वर्जन में कनवर्ट कर डालते हैं बर्गर बन तो मेरे रेडी है अगर आपने घर पे बर्गर बन नहीं बनाए है तो बहुत आसान है उपर लिंक है वो लिंक पे जाके चेक करो बर्गर बन की रेसिपी और घर पे बर्गर बन बनाओ और उसके बाद आज मैं जो टिक्की आप लोग के साथ शेयर करने वाली हू हम जुवार में से टिक्की बनाएंगे नमस्कार मैं हूँ आनिलकोटक शुरू करे यहां पर मैंने जुवार ली है चारा भी बोल सकते हो वाइट मिलट भी बोल सकते हो इसको तीन से चार घंटे गरम पानी में भिगो के दो या तीन विसल तक उसको कुक करना है थोड़ा सा नमक डालके उसको कुक करेंगे make sure के उसका जो एक एक दाना है वो एकदम ड्राइ होना चाहिए खिचडी जैसा नहीं हो जाना चाहिए इस वेरी इंपोर्टन अब इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे कि इसका दाना बहुत बड़ा है अभी मैंने ज्वार ली है इसके जगा बाजरा भी ले सकते हो या कोई भी मिलेट ले सकते हो कोडो मिलेट भी ले सकते हो बहुत जादा नहीं पीसना है एक बाउल में निकाल देंगे बारी कटिवी प्यास बीट रूट कच्छा बीट रूट ही लिया है इसको ग्रेट कर लिया है आप चाहो तो इसको पार बॉइल करके फिर ग्रेट कर सकते हैं पर हम लोग टिक्की को इनी विच्वेस कुक करने वाले है और एगानो चिली फ्लेक्स टिक्की जो होती है बर्गर में वह बहुत फ्लेवर फुल होनी चाहिए इसके जो फ्लेवर जैसमें जो मसाले है वो थोड़े स्ट्रॉंग करने हैं हरी मिर्ची थी उसकी पेस्ट लसुन की पेस्ट नमक चाट मसाला पीमो कारास बाइंडिंग के लिए बेसन लेंगे अभी मैं दो चमट डाल रहे हूं फिर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा आड़ करेंगे चीज अच्छे से मिक्स कर लेना है पिकी को शैलो फ्राइ करना है इसलिए आइल को थोड़ा गरम करने रख लेंगे थोड़े से ब्रेड क्रम्ज लेंगे ड्राइब ब्रेड क्रम्ज लेने हैं उसका उपर जो ले अरे उसको क्रंची करने के लिए और उसको ब्रेड क्रम्जे कोट कर लेंगे पर इते हैं, करते हैंल होता रचा है पेडल कि अबडे लेंब ऑल बर्गर की टिक्की तैयार है वी बर्गर बन भी तैयार है इसको असेंब्लिंग कर ले यहां पर मैंने फ्लेवर्ड बर्गर बन लिया है अब कोई भी बर्गर बन ले सकते हो थोड़ा सा बटर में रोस्ट कर लेंगे सिर्फ अंदर की साइट से रोस्ट करना है थोड़ा सा मियोनीज लगाएंगे लट्यूस चीज स्लाइस टिक्की तमाटर अनियन और ककडी थोड़ा सा रोस्टेट पेपर उपर के लेयर में भी थोड़ा सा मियोनीज लगा लेंगे लोजी हो गया आपका बर्गर तैयार इसमें मैंने मिलेट्स की टिक्की बनाई है आप चाहे कोई भी मिलेट ले लो मैंने